हालो फ्रेंस वेलकम बंब वाय यूटुप चैनल आहील टेग फ्रेंस आज हम बात करेंगे कि HUDM वालेट जो हम लोग यूज करते हैं तक्रीबन लोग budget यूज करते हैं और उसका जो फूल के वाय सी हम जब पेटीयम वालेट का करा लेते हैं तो आप एक ओप्सन आता है saving bank account open करने का तो जिन आदमियोंने saving bank account open कर लिया है या current bank account open कर लिया है तो उसको कैसे हम जो है कि paytm net banking उसमें register कर सकते हैं कैसे उसमें login करेंगे और कैसे उसमें use करेंगे क्या क्या इसमें future से इस वीडियो में हम आज यही बताएंगे आप लोग को चलिए दोस्तों वीडियो में तकाब बने रही है वीडियो को देखते रही है उससे पहले आपसे request है कि अगर आप हमारे channel पर नए है तो आप इसको like or subscribe जिरूर कर देए तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर Chrome browser में जाएंगे Chrome browser में जाकर यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग लिखेंगे Paytm Net Banking Paytm Net Banking लिख के हम यहाँ पर सर्च करेंगे तो सबसे पहले जो उपर में यह जो आएगा आप देख सकते हैं Paytm Payment Bank Login हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले जो है कि आप देख सकते हैं ऊपर में लिखा हुआ आएगा Login to Net Banking यहाँ पे लिखा हुआ आएगा और यहाँ पे हमने क्या करना है यहाँ पे हमने यह जो रेजिस्टर पेटियम मोबाइल नमर है जो हमारे पेटियम के साथ जो रेजिस्टर है यहाँ पे दो ओप्सन दिया हुआ है या तो इसके उन्दर हम अपना रेजिस्टर मोबाइल नमर डालें पेटियम के साथ जो रेजिस्टर है या अपना इमेल पर जाके इसको reset कर सकते हैं ठीक है फ्रेंज अने था अगर आपको यह याद है तो यहां पर आप जो है कि अपना पासवर्ट डालके यहां पर login सेक्योरली पर यहां पर किलिक करके आगे प्रोसीड करेंगे तो चलिए दोस्तों यह सब हम यहां पर डाल देते हैं डालके हम य यहां पर जो जी स्टर जो ओटी पी है इसके अंदर डालके यहां पर वेरिफाइव ओटीपी पे हमें किलिक करना है चलिए दोस्तों यहां नाम दिखाई देगा अब देख सकते हैं उसके बाद हम इसके ऊपर किलिक करेंगे इसके आपर click करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा passcode माँग रहा है जो हमने अपने bank transaction के लिए एक passcode बनाया होगा चार अंकों का वो passcode हम को यहाँ पे डालना होगा डाल के यहाँ पे continue button पे click करना पर एगा क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा उपर में हमारा जो है कि यहां पर लिखा हुए आएगा और यहां पर देख सकते हैं यहां पर हमारा नाम अकाउंट नमर elet apc code यहां पर बैलेंस झो है कि हम अपना चेक कर सकते हैं यहां पर फिक्स डिपोजिट मेंivanfest कर सकते हैं और यहां पर उपर जो है कि कुछ ऐसा option आता है कि अपना path Book हम चेक कर सकते हैं इसमें click करके यहां पर money transfer कर सकते हैं यहां पर fixed deposit का option है अगर money transfer करना है तो हमाई पर जो money transfer कोरण है again अब समझ गए होगे उम्हेद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाइए टेक केर